हे गाइस, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube channel Gardening Paradise पर और आशा करता हूं आप सभी अच्छे से होंगे। हम में से ज़्यादातर गार्डनर्स अपने जो पौधे होते हैं उनको बीज से ही उगाना पसंद करते हैं और जब एक बीज में से छोटा सा पौधा निकलता है तो उस टाइम पे एक अलग ही खुशी होती है। पर हम सबने किसी ना किसी टाइम पे एक प्रॉब्लम को फेस किया होता है कि जो सीडलिंग्स निकलती हैं वो कुछ टाइम के बाद किसी ना किसी वजह से मर जाती हैं। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे ज़्यादा गर्मी, कम खाद या फंगस अटैक। तो आइए जानते हैं कि आखिर हमारी जो सीडलिंग्स है वो क्यों मर जाती हैं, उनके क्या-क्या कारण है और उनका उपाय क्या है। पर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाद बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे हर आने वाले वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। आने वाली स्लाइड्स में हम डिस्कस करते हैं जो आम समस्याएं सीडलिंग्स के साथ होती हैं और उनके उपचार। अंकुरण के कुछ समय के बाद अचानक से सीडलिंग का मर जाना शायद ये सबसे ज़्यादा बड़ी समस्या है जो कभी ना कभी हर किसी ने झेली होती है। अचानक से बिना किसी लक्षण के दिखे बिना लगभग पूरी तरह से जो हेल्दी सीडलिंग्स दिख रही है वो एक तरफ मुरझा के गिर जाती है और, और अल्टीमेटली जो है वो मर जाती है। इसे damping off कहते हैं और ये एक फंगल डिसीज़ है जो सीडलिंग्स के तने के निचले हिस्से पर अटैक करती है और अगर ये डिसीज़ आपके सीडलिंग को लग गई तो उसको बचाया नहीं जा सकता। तो इसको रोकने का एक ही तरीका है कि इसको होने ही नहीं दिया जाए। दो सबसे मुख्य कारण है इस damping off के होने का, ज़्यादा पानी और ज़्यादा खाद। इससे बचने के लिए पानी का छिड़काव आप तभी कीजिए जब मिट्टी या पॉटिंग मिक्स आपको सूखा हुआ लगे और कोशिश कीजिए कि पौधों के ऊपर से पानी ना दिया जाए बल्कि उन सीडलिंग्स को नीचे से पानी दिया जाए। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि जिस भी गमले में आपने बीज लगाया है उसको किसी ट्रे में रख दें और उस ट्रे में पानी भर दें ताकि जो मिट्टी है वो नीचे से पानी को सोख ले। सही मिट्टी या पॉटिंग मिक्स का ना होना। ऐसे पॉटिंग मिक्स को चुनिए जिसमें पानी ठहरे नहीं और फंगस से बचाव के लिए पॉटिंग मिक्स में नीम खली या किसी भी तरह का फंजीसाइड भी आप मिला सकते हैं। हवा का कम प्रवाह। अगर आपने किसी पॉलीथीन या अखबार से अपने गमले को ढका हुआ हो तो बीजों के अंकुरित हो जाने के बाद उसे हटा दें और गमले को ऐसी जगह रख दें जहाँ पर हवा लगती रहे। इससे पॉटिंग मिक्स के ऊपर की जो सतह है वो भी काफ़ी देर तक गीली नहीं रहेगी, तो फंगस अटैक का खतरा भी कम हो जाएगा। इसके अलावा आप किसी भी तरह का फंजीसाइड का स्प्रे अपनी सीडलिंग्स और मिट्टी के ऊपर कर सकते हैं हर 15 से 20 दिन के अंतराल पर। लंबा और पतला तना, इसे leggy seedlings भी कहते हैं। सीडलिंग्स के तने का बहुत लंबा और पतला हो जाना बीज से उगाने के बाद सीडलिंग्स के साथ आने वाली सबसे बड़ी समस्याओं में से एक है और इसे आसानी से ठीक भी किया जा सकता है। तो सीडलिंग्स को शुरुआती दिनों में ही जब वो बढ़ रही होती है तब बहुत सारे प्रकाश या लाइट की आवश्यकता होती है। अगर सीडलिंग को प्रॉपर लाइट नहीं मिल पाती तो जहाँ से भी सोर्स होता है लाइट का वो उस तरफ की तरफ बढ़ने लगती है। तो इस वजह से उनका जो तना है वो काफ़ी लंबा हो जाता है। अगर आपकी सीडलिंग्स का तना इतना लंबा और पतला हो गया है कि वो अपने आप ही एक तरफ गिर जा रहा है तो, तो उस सीडलिंग्स को बचाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो इसलिए समय रहते आपको इस ओर ध्यान देना होगा।
सीडलिंग्स को पर्याप्त रोशनी का नहीं मिल पाना। जैसे ही बीज अंकुरित हो जाए तो गमले को ऐसी जगह पर रख दें जहाँ पे काफ़ी रोशनी हो, खास करके सुबह के समय। अगर आप ग्रो लाइट का उपयोग कर रहे हैं तो उन लाइट्स को इस तरह से रखें कि उनके और सीडलिंग्स के बीच में हमेशा दो से चार इंच का फासला हो और उन लाइट्स को आपको फिर दिन में कम से कम बारह से चौदह घंटे के लिए जला के रखना पड़ेगा। ओवर क्राउडिंग अगर आपके एक ही गमले में बहुत सारी सीडलिंग्स उग रही हैं तो उसकी वजह से वो लाइट को पाने के लिए एक दूसरे से कम्पीट करती हैं। इससे बचने के लिए शुरुआती दिनों में ही जो कमज़ोर सीडलिंग्स हैं उनको हटा दें। एक तो इससे पौधों की संख्या जो है कम हो जाएगी और हेल्दी सीडलिंग्स ही बचे रह जाएँगे। पत्तियों का फीका रंग और मुरझाया हुआ सा पौधा। जब सीडलिंग्स के पत्ते ब्राउन, पीले या सफ़ेद रंग के हो जाए या पूरा का पूरा पौधा ही मुरझाया हुआ सा लगे तो ये सीधा सा संकेत है कि उस सीडलिंग्स के साथ कुछ ना कुछ गलत है। तो ज़्यादातर समय आप उनको बचा सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको तुरंत ऐसा होने का कारण जानना होगा और उसको बचाने के लिए उपाय करने होंगे। ज़्यादा पानी ज़्यादा पानी डालने के कारण भी एक तरह से पौधा जो है पानी में ही डूब जाता है। पौधे की जड़ों को ज़रूरी हवा नहीं मिल पाती, जिस वजह से जो पत्तियाँ वो नीचे की ओर लटक जाती हैं और जो पौधा है वो मुरझा के मर जाता है। कई बार ऐसा होता है कि हम छोटे से पौधे को किसी बड़े गमले में लगा देते हैं, क्योंकि पौधा जो है बहुत छोटा होता है तो वो उसको ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, जिससे जो मिट्टी है वो बहुत देर तक उसमें पानी बना रहता है। इससे बचने के लिए पौधे को ऐसी मिट्टी में लगाएँ जिसमें पानी ठहरे नहीं और शुरुआत में जो है छोटे पौधे को छोटे गमलों में ही लगाना चाहिए। अधिक खाद की वजह से जल जाना। ज़्यादातर रासायनिक खाद की वजह से छोटे और नाजुक जो पौधे होते हैं वो जल जाते हैं और इसकी वजह से उनकी पत्तियों का रंग भी फीका पड़ जाता है या बिल्कुल ही ड्रास्टिकली चेंज हो जाता है। तो केमिकल फर्टिलाइज़र की जगह आप ऑर्गेनिक खाद का उपयोग कर सकते हैं और वो भी जो अनुपातिक मात्रा है उसमें ही। धूप में झुलस जाना। सीडलिंग्स को सीधे खुले में सूरज की रोशनी में रखने से भी वो झुलसा जाती हैं। ओपन में रखने से पहले आपको अपनी सीडलिंग्स को हार्डन ऑफ करना चाहिए ताकि उनको सीधी धूप की आदत हो जाए। मुड़ी और गिरती हुई पत्तियाँ। अगर पौधों की पत्तियाँ मुड़ने लगती हैं, चाहे वो ऊपर की तरफ हो या नीचे की ओर, या फिर गिरने लग जाती हैं, तो ये दोनों स्थितियाँ इस बात का संकेत है कि पौधे के साथ कुछ ना कुछ गलत है। कम पानी। सिर्फ एक दो घंटे ही बिना पानी के पौधे की जो ग्रोथ है उसको बहुत कम कर देते हैं और अगर थोड़ा ज़्यादा टाइम बीत जाता है बिना पानी के तो उस वजह से जो पौधा है अपनी पत्तियों को मोड़ना शुरू कर देता है ताकि वो पानी को अवशोषित होने से बचा सके। इससे बचने के लिए पौधे को समय समय पर और आवश्यकता अनुसार पानी देते रहें। स्पाइडर माइट्स। जैसे ही आप देखें कि पत्तियाँ मुड़ रही हैं तो उन्हें ध्यान से देखें। अगर पत्तियों पर जाली जैसा कुछ दिखाई देता है या छोटे-छोटे कीड़े दिखते हैं तो ये स्पाइडर माइट्स हो सकते हैं।
ये कीड़े बहुत ही जल्दी सीडलिंग्स को ख़त्म कर देते हैं, तो इसके लिए आपको जल्दी से उपाय करना होगा। इनसे छुटकारा पाने के लिए आप उनके ऊपर पानी का स्प्रे कर सकते हैं, क्योंकि इससे आर्द्रता बढ़ जाएगी और ज़्यादा आर्द्रता होने पर भी वो नहीं रह पाते। इसके अलावा आप नीम का तेल या किसी इंसेक्टिसाइड का भी स्प्रे कर सकते हैं। रासायनिक खाद, केमिकल फर्टिलाइज़र की वजह से भी सीडलिंग्स की पत्तियाँ मुड़ जाती हैं, तो बेहतर ये होगा कि केमिकल फर्टिलाइज़र की जगह आप ऑर्गेनिक खाद का उपयोग करें और वो भी अनुपातिक मात्रा में। सीडलिंग्स का ना बढ़ना या बहुत धीरे बढ़ना। कई बार ऐसा होता है कि सीडलिंग्स की जो ग्रोथ है वो बहुत धीरे धीरे हो रही होती है, या हमें कई बार ऐसा लगता है कि सीडलिंग्स की ग्रोथ बिल्कुल हो ही नहीं रही है। पोषक तत्वों की कमी। एक्चुअली बीज में सभी तरह के पोषक तत्व होते हैं जिनसे वो अंकुरित हो जाए और जो शुरुआत की पहली पत्तियों का जोड़ा है वो उग सके, लेकिन उसके बाद उन्हें पोषक तत्व प्रदान करने की आवश्यकता होती है। तो जब एक पौधा बढ़ना बंद हो जाता है तो उस, उसका सीधा सा रीज़न है कि उसको जो है न्यूट्रिएंट्स या खाना चाहिए, तब उसमें आप कोई भी जैविक खाद या केमिकल फर्टिलाइज़र अगर आप यूज़ करना ही चाहते हैं तो दे सकते हैं। तापमान का बहुत ज़्यादा या कम होना। अगर आपके यहाँ का टेम्परेचर बहुत अधिक गर्म है या ठंडा है तो भी कई बार सीडलिंग्स की ग्रोथ रुक जाती है। जो नॉर्मल टेम्परेचर रेंज है पौधे को अच्छे से ठीक से बढ़ने के लिए वो है लगभग 20 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच में। प्रकाश की कमी, पर्याप्त रोशनी के नहीं होने पर भी सीडलिंग्स की ग्रोथ रुक जाती है। तो आप गमले को ऐसी जगह पर रखें जहाँ पे काफ़ी रोशनी हो, खास करके सुबह के टाइम पे। कम या ज़्यादा पानी, कम या ज़्यादा पानी देने की वजह से भी सीडलिंग्स की ग्रोथ रुक जाती है। और मिट्टी में नमी बनाए रखना ज़रूरी है, पर इसके साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना है कि कहीं ज़्यादा पानी ना डाल दिया जाए। तो आप मिट्टी को नियमित रूप से देखते रहें ताकि आपको पता लगता रहे कि कब पानी देना है और कब नहीं। बैंगनी या लाल रंग की पत्तियाँ, सीडलिंग्स की पत्तियों का बैंगनी या लाल रंग का हो जाना इस बात का संकेत है कि उनको पर्याप्त मात्रा में फास्फोरस नहीं मिल पा रहा है। इसके लिए आप फास्फोरस युक्त खाद जो है अपने पौधे को दे सकते हैं। साथ ही साथ मिट्टी का पीएच भी जांच लें, क्योंकि मिट्टी के बहुत ज़्यादा अम्लीय होने पर भी जो पौधे हैं उसमें से फास्फोरस को नहीं सोख पाते। पीले या काले धब्बे, सफ़ेद मक्खी या वाइट फ्लाई जिसको हम कहते हैं, वो हमारे गार्डन का एक बहुत ही नॉर्मल सा कीड़ा है जो सीडलिंग्स पे लग जाते हैं। ये पौधों में से उनका रस चूस लेते हैं, तो जिसकी वजह से वहाँ पे पीले धब्बे हो जाते हैं। कई बार जब वो ज़्यादा रस चूस लेते हैं जिसको वो पचा नहीं पाते, तो उसको वो पत्तियों पर ही निकाल देते हैं, जिस पर बाद में काली फफूंद या काले धब्बे से लग जाते हैं। इनसे बचने के लिए आप किसी भी तरह का कीटनाशक अपने पौधे पे स्प्रे कर सकते हैं। आई होप आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से आप कर सकते हैं। कोई भी कमेंट हो आपका तो प्लीज़ उसको लिखिए। Thanks for watching, happy gardening.